नमस्कार, इस चैनल में आप सभी व्यूअर्स का बहुत बहुत स्वागत है। आज इस वीडियो में रीजनिंग के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो upcoming SSC GD, SSC MTS, SSC CHSL exams के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि इस टाइप को क्वेश्चंस को समझने में आपको कोई दिक्कत ना हो। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए three fifty two is to thirty है, इस साइड पे देखिए two hundred ninety six is to question mark. तो ये क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर आएगा? इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए 352 के साथ 30 का जो रिलेशन होगा, 296 के साथ क्वेश्चन मार्क की जगह जो नंबर आएगा उसका भी सेम रिलेशन होगा। देखिए 352 के साथ 30 का रिलेशन क्या है, यहाँ पर 352 का जो तीन डिजिट्स है, ये तीनों डिजिट्स को हम आपस में मल्टीप्लाई करेंगे, 3 इंटू फाइव इंटू टू करेंगे तो 15 into two is equal to thirty आ जाएगा नेक्स्ट नंबर, ठीक है। उसके बाद इस साइड पे भी सेम करना है। देखिए यहाँ पर 296 का 2 multiplied by 9 multiplied by 6 करेंगे तो 54 multiplied by two is equal to hundred and eight हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन मार्क की जगह 108 हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर एक ऑर्डर एंड रैंकिंग का क्वेश्चन है। यहाँ पर बोला गया है कि एक लाइन में नरेश लेफ्ट साइड से सेवनटीन पोजीशन में है एंड राइट साइड से ट्वेंटी सेकेंड पोजीशन में है। तो यहाँ पर उस लाइन में कितना नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है वही पूछा गया है क्वेश्चन में। देखिए यहाँ पर लेफ्ट साइड ये साइड है, राइट साइड ये साइड है। ये लेफ्ट साइड से सेवनटीन पोजीशन में है, सेवनटीन पोजीशन में है नरेश, सेवनटीन पोजीशन में है लेफ्ट साइड से, ठीक है। और राइट साइड से ये जो पोजीशन है ये सेम पोजीशन राइट साइड से यहाँ पर ट्वेंटी सेकेंड नंबर, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर लेफ्ट साइड से सेवनटीन, राइट साइड से ट्वेंटी सेकेंड, ठीक है। तो एक ही पोजीशन को देखिए यहाँ पर लेफ्ट साइड से सेवनटीन बोला गया है, राइट साइड से ट्वेंटी सेकेंड बोला गया है। मतलब यहाँ पर क्या करना है, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम यहाँ पर सेवनटीन के साथ ट्वेंटी टू को पहले जोड़ेंगे और जोड़ के माइनस वन करेंगे। यहाँ पर ये जो माइनस वन है, ये माइनस वन क्यों होगा? देखिए लेफ्ट साइड से नरेश का जो पोजीशन है सेवनटीन है, राइट साइड से ट्वेंटी सेकेंड है। मतलब एक ही पोजीशन को दो बार काउंट किया गया है, लेफ्ट साइड से एंड राइट साइड से, दोनों साइड से ही, ठीक है। तो एक ही व्यक्ति के लिए एक ही पोजीशन को तो हम एक बार काउंट करेंगे, दो बार काउंट नहीं करेंगे, इसलिए यहाँ पर माइनस वन कर देंगे। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर देखिए 17 plus twenty two is equal to कितना हो जाएगा, 39 minus one is equal to thirty eight हो जाएगा। तो मतलब यहाँ पर इस लाइन में 38 नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है, ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर एक डाइस का क्वेश्चन है। यहाँ पर तीन डाइस दिया हुआ है। तो यहाँ पर अल्फाबेट डी, डी के ऑपोजिट में कौन सा अल्फाबेट आएगा और कौन सा लेटर आएगा वही पूछा गया है क्वेश्चन में। देखिए इसी टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे, ये तीनों डाइस के अंदर किसी भी दो डाइस को हम पहले चूज करेंगे, मतलब पहला डाइस को एंड सेकंड डाइस को हम चूज करेंगे। उसके बाद ये जो दो डाइस है, ये दोनों डाइस के अंदर एक कॉमन लेटर को हम ढूंढेंगे। यहाँ पर देखिए ये डाइस के अंदर ए कॉमन है, ये डाइस के अंदर भी देखिए ए कॉमन है। ये कॉमन लेटर से शुरू करके अभी इसको हम क्लॉकवाइज घुमाएंगे, मतलब ये ए के बाद जो लेटर आएगा उसको लिखेंगे और उसके बाद जो लेटर आएगा क्लॉकवाइज उसको लिखेंगे। मतलब ए के बाद यहाँ पर हो जाएगा बी, बी है, उसके बाद सी, ठीक है। यहाँ पर भी सेम लिखेंगे। देखिए ए से शुरू करना है, ए से शुरू करके क्लॉकवाइज जाना है, मतलब ए लिखेंगे पहले, उसके बाद ई आ जाएगा, ई लिखेंगे और उसके बाद डी, ठीक है, उसके बाद डी, तो मतलब यहाँ पर डी लिख देंगे। देखिए ऑपोजिट लेटर मिल गया। देखिए यहाँ पर क्या है, डी के ऊपर सी है और सी के नीचे डी है, मतलब डी के ऑपोजिट में सी, सी के ऑपोजिट में डी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर भी सेम है, बी के ऑपोजिट में ई, ई के ऑपोजिट में बी हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर देखिए ए के ऑपोजिट में ए है, तो ए के ऑपोजिट में तो ए नहीं हो सकता है। यहाँ पर देखिए एक लेटर यहाँ पर अभी भी बाकी है, कौन सा लेटर, देखिए ए, ए है, बी है, सी है, डी है, ई है और एफ बाकी है, मतलब यहाँ पर एफ हो जाएगा। तो एफ का ऑपोजिट में ए हो जाएगा एंड ए का ऑपोजिट में ए का ऑपोजिट में एफ हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो देखिए यहाँ पर पूछा गया है कि डी का ऑपोजिट में कौन सा लेटर आएगा, डी का ऑपोजिट में सी, तो मतलब यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर एक नंबर सीरीज है, मिडिल में देखिए यहाँ पर क्वेश्चन मार्क, तो ये क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर आएगा। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए यहाँ पर जो नंबर्स है इन नंबर्स के अंदर रिलेशन को देखना है। सबसे पहले देखिए 110 है, तो इसका मतलब क्या है, देखिए अगर 100 के साथ प्लस 10 करेंगे तो यहाँ पर 110 होता है। 100 का मीनिंग क्या है, अगर 10 स्क्वायर करेंगे तो 100 हो जाएगा, उसके साथ प्लस 10 कर देंगे, मतलब जो नंबर का स्क्वायर करेंगे उसी नंबर को अगर इसके साथ जोड़ेंगे तो 110 हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। उसके बाद देखिए 132, मतलब अभी 11 का अगर स्क्वायर करेंगे और उसके साथ 11 जोड़ेंगे, मतलब 11 square is equal to 121 plus 11 is equal to 132, ठीक है, समझ में आ रहा है। उसके बाद 156 है, मतलब 12 स्क्वायर प्लस 12 हो जाएगा। उसके बाद अभी क्वेश्चन मार्क की जगह क्या होगा, देखिए ऑब्वियसली 13 स्क्वायर हो जाएगा प्लस 13 हो जाएगा। 13 square is equal to 169 होता है, उसके साथ प्लस 13 कर देंगे तो 182 हो जाएगा, क्वेश्चन मार्क की जगह करेक्ट आंसर। उसके बाद 210 है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है 14 का स्क्वायर करेंगे प्लस 14 कर देंगे, 14 square is equal to 196 plus 14 is equal to 210 हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया। तो यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह ऑप्शन ए 182 हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर तीन फिगर है और यहाँ पर मिडिल फिगर के टॉप में देखिए क्वेश्चन मार्क, तो ये क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर आएगा। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम फर्स्ट फिगर को सॉल्व करेंगे। फर्स्ट फिगर में देखिए सर्कल के अंदर 5 है और सर्कल के चारों साइड पे चार नंबर्स है, तो इन नंबर्स के अंदर रिलेशन क्या बनेगा, देखिए सर्कल के दोनों साइड पे दो नंबर्स को पहले जोड़ेंगे, मतलब 9 के साथ ये 19 को हम जोड़ेंगे, जोड़ के इससे ही हम यहाँ पर बाकी दो नंबर्स को जोड़ के माइनस करेंगे, मतलब 14 प्लस 4 ये दोनों को माइनस करेंगे, यहाँ पर कितना हो जाएगा, देखिए 19 plus nine is equal to 28 minus 18 is equal to 10 आ जाएगा। मतलब ये जो सर्कल के अंदर जो नंबर है इसका डबल आ गया, मतलब इसको 2 से डिवाइड कर देंगे तो ये सर्कल के अंदर नंबर मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद लास्ट फिगर में भी सेम हो जाएगा, पहले 17 के साथ 35 को जोड़ना है तो यहाँ पर जोड़ के इससे 26 प्लस 8 माइनस करना है, तो यहाँ पर हो जाएगा 52 माइनस 34, ठीक है। 52 से अगर 34 माइनस करेंगे तो 18 हो जाएगा, 18 को 2 से डिवाइड करेंगे तो मिडिल का ये 9 हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो अभी यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा, देखिए 13 के साथ 27 को जोड़ेंगे तो 40 आ जाएगा। उसके बाद माइनस ये क्वेश्चन मार्क के साथ 6 को जोड़ना है तो क्वेश्चन मार्क प्लस 6 करना है, is equal to क्या होगा, देखिए ये जो नंबर है इसका डबल आ जाएगा, मतलब 14 हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। मतलब यहाँ पर माइनस करने के बाद इसको अगर डिवाइडेड बाई 2 करेंगे तो ये सर्कल के अंदर नंबर मिलेगा। तो अभी इसको सॉल्व करेंगे, देखिए question mark plus six is equal to इस साइड पे हो जाएगा 40 प्लस 14, ठीक है, is equal to हो जाएगा 54। Then question mark is equal to क्या होगा, 54 minus six is equal to 48 हो जाएगा। सॉरी यहाँ पर कैलकुलेशन में गलती होगा, 40 से 14 माइनस होगा तो यहाँ पर हो जाएगा 26, ठीक है। तो यहाँ पर 26, 26 माइनस 6 हो जाएगा, 26 minus six is equal to 20 आ जाएगा। तो मतलब क्वेश्चन मार्क की जगह 20 हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर तीन फिगर है, लास्ट फिगर के बॉटम में देखिए क्वेश्चन मार्क, तो ये क्वेश्चन मार्क की जगह क्या होगा। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले फर्स्ट फिगर को सॉल्व करेंगे। स्क्वायर के अंदर एक नंबर है और स्क्वायर के बाहर चार नंबर है, तो इन नंबर्स के अंदर रिलेशन क्या बनेगा। तो पहले क्या करेंगे, ऊपर में जो 12 है और नीचे जो 8 है, मतलब 12 इंटू एट करेंगे तो कितना हो जाएगा, 96 हो जाएगा। उसके बाद ये जो 5 है, ये जो 9 है, तो इसको भी मल्टीप्लाई करेंगे, 5 into nine is equal to forty five, ठीक है। तो देखिए 96 से अगर 45 माइनस कर देंगे तो यहाँ पर हो जाएगा 1, यहाँ पर 5, तो मिडिल में जो नंबर है मतलब 51 वो मिल जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। उसके बाद सेकंड फिगर में भी सेम हो जाएगा, देखिए 8 इंटू नाइन करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा 72। उसके बाद 4 इंटू सेवन, सेवन इंटू फोर करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा 28। तो 72 से अगर 28 माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा 4, यहाँ पर भी 4, तो मतलब 44 आ जाएगा मिडिल में जो नंबर है वो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह क्या होगा, देखिए क्या करना है, यहाँ पर 7 के साथ मल्टीप्लाइड बाई क्वेश्चन मार्क करना है, is equal to जो आएगा उससे यहाँ पर 9 इंटू सिक्स माइनस करना है। 9 इंटू सिक्स कितना होता है, से 54 होता है, तो 54 माइनस करने से क्या होता है, रिजल्ट क्या आएगा, रिजल्ट आएगा 37, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो अब इसको सॉल्व करेंगे, 7 into question mark is equal to thirty seven plus fifty four is equal to क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा 1, यहाँ पर हो जाएगा 9, ठीक है, 91 आ जाएगा। Then question mark is equal to 91 divided by seven is equal to thirteen, तो क्वेश्चन मार्क की जगह यहाँ पर बॉटम में 13 करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर आएगा वही पूछे गए हैं क्वेश्चन में। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम इसको रो वाइज सॉल्व करेंगे। फर्स्ट रो में देखिए 14, 4, 12, 3 एंड 20 है, तो इन नंबर्स के अंदर रिलेशन क्या है। सबसे पहले हम ये 14 के साथ ये 4 को मल्टीप्लाई करेंगे तो 14 multiplied by 4 is equal to 56 हो जाएगा। अभी उसके बाद ये 12 के साथ ये 3 को मल्टीप्लाई करेंगे, 12 multiplied by 12 multiplied by 3 is equal to 36 हो जाएगा। देखिए 56 से अगर 36 माइनस करेंगे तो 20 आ जाएगा, ये लास्ट नंबर, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पर लास्ट रो में भी सेम हो जाएगा, पहले 9 के साथ 9 मल्टीप्लाई करेंगे तो 81 हो जाएगा, minus thirteen multiplied by three is equal to thirty nine हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा 42, ठीक है। तो क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा, देखिए पहले 20 मल्टीप्लाइड बाई 10 करेंगे तो 200 हो जाएगा। अभी 20 के साथ ये क्वेश्चन मार्क को मल्टीप्लाई करना है, 20 multiplied by question mark is equal to ये 200 से ये 20 multiplied by 20 multiplied by question mark minus करेंगे तो यहाँ पर क्या आना चाहिए, 42 आना चाहिए, ठीक है। समझ में आ रहा है, इक्वेशन समझ में आ गया। तो अब इसको सॉल्व करेंगे। देखिए 20 multiplied by question mark is equal to क्या होगा, 200 माइनस 42, और यहाँ पर 40 है, 42 नहीं 40 है। 200 से 40 माइनस करेंगे तो 160 हो जाएगा। तो देखिए question mark is equal to 160 divided by 20 is equal to यहाँ पर हो जाएगा 8। तो मतलब क्वेश्चन मार्क की जगह यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह 8 हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। समझ में आ गया। तो इस वीडियो में किसी भी क्वेश्चन को अगर समझने में कोई दिक्कत हो तो आप जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, मैं कोशिश करूंगा उस क्वेश्चन को आपको फिर से समझने का। वीडियो को अच्छा लगा तो जरूर लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। नेक्स्ट टाइम इस ट्रिप को और भी वीडियो लाने की कोशिश करूंगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे।